विद्धियारती मित्रों हमने पत्र के बारे में जाना है यहां पर अपनी बात भेजने का एक अन्यमाध्यम है इमेल इसकी बात है यहां हमारे देश के पूर्वर रास्ट्रपती एवं मिसाइल मैन डाक्टर अब्दूर पाकेर जैनालाब दिन अब्दूल कलाम ने नई दिल्ली से 19 मई 2005 के दिन क्या आपके पास देश के लिए 10 मिनट है नाम से देश के नागरिकों को इमेल किया था जिसे देशवासियों में देश भावना, कर्तव ये पालन का भाविक्सित हो और सब अपने देश को दिल से प्यार करेंगे पत्र यहां से भेजा गया है मात्रचाया, उची शेरी, गांग, मेसपुरा, तहसील, भावर, जिला, बनासकांथा दिनाग, 24.12.2011, किरण प्रिय मित्र हर्ष, नमस्ते, मैं यहां सकुशल हूँ आशा है, वहां भी सभी शकुशल होंगे तुम्हारा खर्त मिला, पढ़कर खुशी हुई मैंने डाक्टर अब्दल कलाम का देशवासियों के नाम भेजा गया एक इमेल पढ़ा वही तुम्हारे लिए प्रेशित कर रहा हूँ डाक्टर कलाम अपने संदेश की शुरुआत में ही पूछते हैं क्या आपके पास अपने देश के लिए दस मिनट का समय है यदि हाँ तो इसे पढ़िये वरना मर्जी आपकी इसके बाद वह देश के लोगों की सोच बताते हुए कहते हैं आप कहते हैं हमारी सरकार निकम्मी है आप कहते हैं हमारे कानून पुराने पड़ गए आप कहते हैं नगरपाली का कचरा नहीं उठाती आप कहते हैं फोन काम नहीं करता रेलवे मजाग बन गई है एरलाइन दुनिया में हमारी ही सबसे खराब है चिट्ठी अपनी मंजिल तक नहीं पहुँचती आप कहते हैं, कहते रहते हैं और कहते ही रहते हैं आपने इस बारे में क्या किया? मान लीजिए एक व्यक्ति सिंगापूर जा रहा है उसे अपना नाम दीजिए, उसे अपनी शकल भी दे दीजिए आप दुनिया के सर्वस्ट्रेष्ट हवाई अड़े पर उतरते हैं सिंगापूर में आप अपनी सिगरेट का तुकडा सड़कों पर नहीं फैकते और स्टोर में खाते भी नहीं है आपको उनके भूमिगत संपरकों पर रश्क महसूस होता है आप शाम पांच बजे से आठ बजे के बीच आर्चर रोड पर कार चलाने का टोल टैक्स तक्रीबन साठ रुपए भुकान करते हैं अगर पार्किंग में आपने निर्धारित समय से ज्यादा गाड़ी रखी तो टिकट पंच कराते हैं लेकिन आप सिंगापूर में कहते कुछ नहीं कहते है क्या दुबए में आप रमजान के दिनों में सार्वजनिक रूप से कुछ भी खाने का साहस नहीं करते जेहाद में बिना सिर ढखे बाहर नहीं निकलते वाशिंग्टन में आप पचपन मिल प्रती घंटा से उपर गाड़ी चलाने की हिमाकत नहीं करते और पलटकर सिपाही से यह भी नहीं कहते कि जानता है मैं कौन हूँ मैं फला हूँ और फला मेरा बाप है आस्ट्रेलिया न्यूजिलेंड के समुद्र तटो पर आप खाली नारियल हवा में नहीं उचालते टोकियों में आप सडकों पर पान की पीक क्यों नहीं थोकते बॉस्टन में आप जाली योगिता प्रमान पत्र क्यों नहीं खरिते मैं आप ही के बारे में बात कर रहा हूँ सिर्फ आपके आप दूसरे देशों की व्यवस्ता का आदर और पालन कर सकते हैं लेकिन अपनी व्यवस्ता का नहीं भारती य धरती पर कदम रखते ही आप सिगरेट का टुकडाज जहां तहां फैंकते हैं कागस के पूर्जे उचालते हैं यदि आप पराय देश में फ्रशन सनियन नागरिक हो सकते हैं तो यहां भारत में आप ऐसा क्यों नहीं बन सकते दाक्तर कलाम ने मुंबई के पूर्व महनगर पाले का आयुक्त पिनायकर के हवाले से कहा अमीर लोग अपने कुट्टों को सडकों पर घुबाने निकलते हैं और जहां-तहां गंदकी बिखेर कर आजाते हैं और फिर वही लोग सडकों पर गंदकी के लिए प्रशासन पर दोश मढ़ते हैं क्या वे उम्मीद करते हैं कि वे जब भी बहार निकलेंगे तो एक अधिकारी जाडू लेकर उनके पीछे पीछे चलेगा और जब उनके कुट्टे को हाजत लगेगी तो वह एक कटोरा उसके पीछे लगाएगा। रास्ट्रपती ने मिसाल दी कि अमेरिका और जापान में कुट्टे के मालिक को उसकी छोड़ी हुई गंद की साफ करनी पड़ती है। फिर शासन व्यवस्ता के बारे में उन्होंने कहा है कि हम सरकार चुनने के लिए वोट डालने जाते हैं और अपनी सारी जिम्मेदारियां भी वहीं उलटाते हैं। हम आराम से बैट कर सोचते हैं कि अब हमारे नाजनकरे उठाये जाएंगे। हम सोचते हैं कि हमारा हर काम सरकार करेगी। और हम फर्ष पर पड़ा हुआ रद्धी कागज उठाकर उसे कुड़ेदान में डालने की जहमत तक नहीं उठाएंगे। रेल्वे हमारे लिए साफ सुथरे बातरूम देगी और हम उन्हें ठीक से इस्तिमाल करना भी नहीं सीखेंगे। दाक्तर कलाम समाज की ज्वलंत समस्याओं की और इशारा करते हुए कहते हैं समाज की ज्वलंत समस्याओं पर भी हमारा ऐसा ही रवया है। हम ड्राइंग रूम में से बैट कर दहेज के खिलाफ गलाफ आरते हैं और अपने घर में इसका उल्टा करते हैं। और बहाना देखिए, पूरी व्यवस्ता ही खराब है, अगर मैं अपने बेटे की शादी में दहेज नहीं लूँगा, तो इस से कौन सा बड़ा फर्क पड़ जाएगा, इस व्यवस्ता को बदलेगा कौन, यह व्यवस्ता है किसकी, आप आसानी से कह देंगे, व्यवस्ता में शामिल है हमारे पड़ोसी, आसपास के घर, अन्य शहर, अन्य समुदाय और सरकार, लेकिन मैं और आप कताई नहीं, जब कुछ अच्छा करने की हमारी बारी आती है, तो हम अपने परिवार को सुरक्षत कवच में घेर लेते हैं, दूसरे देशों की ओर नहारते हैं, और इ कहा हम अपने भैसे भाग कर अमरीका जाएंगे, उनके गौरव का गुणगान करेंगे, व्यवस्ता की प्रशंसा करेंगे, और जब नियू यॉर्क असुरक्षित हो जाएगा, तो आप इंगलेंड भाग जाएंगे, इंगलेंड में बेरोजगारी होगी, तो खाड़ी चल क्या हमने अपनी आत्मा को पैसे के हाथो गिर्वी रख दिया है? इस प्रकार इस इमेल के जरिये, डॉक्टर कलाम व्यवस्ता में नागरिकों के सकारात्मक योगदान के लिए देशवासियों को जकजोर देते हैं, स्रेश्ट नागरिक बनने की शुरुवात करने की अपील करते हुए, संदेश में कहा गया है कि अगर आप वाकई संदेश से सहमत है, तो इसे अपने दस और साथियों को इमेल से बेजिए, परिवार के सभी बड़ों को मेरा प्रणाम, तुम्हारा मित्र किरन मित्रो, जब हम भाषा की विशेषता की बात करते हैं, तो भाषा में कई प्रकार के ऐसे प्रयोग देखने को मिलते हैं, जिससे बड़ी बात एक ही उदारन से कही जाती है, कहावते भी इसी प्रकार का माध्यम में, अगर आप किसी को कोई बात सीथी तरह से नहीं कह सकते, वहां कहावत का उप्योग यथार्थ होता है, आईए ऐसी ही कुछ कहावत को उदारन के साथ समझें, भाषा सज्जिता, कहावत, पढ़िये और समझिये, एक, एक म्यान में दो तलवार नहीं समा सकती, एक वस्तू के दो समान अधिकारी नहीं हो सकते, यदि दो महत्वकांग्शी लीडर एक ही पार्टी में रहेंगे, तो सदा टकराव की स्थित्ती रहेगी, क्योंकि एक म्यान में दो तलवार नहीं समा सकती, दो, खोदा पहार निकली चुहिया, अधिक महनत लाब कम, ज्यादा मुनाफ़े के लिए उसने बड़ी होटल बनाई थी, पर पूरे साल में उसको नाम मात्र का ही मुनाफ़ा हुआ, इसी को कहते हैं, खोदा पहार निकली चुहिया, सेट जी ने अपने निर्दोश नौकर पर चोरी का अलजाम लगा कर उसे दो साल के लिए जेल भिजवा दिया, किसी ने ठीकी कहा है, जिसकी लाठी उसकी भैस, उिसकी भैस, थैस जी हाथ, जो बाम मात्र के घ्रेंगे हुआ, झाप है झाले UPना, झाली केशना मात्यों नौकर झाले हए।